नमस्कार, जय हिंद। एक बार फिर से आप सभी का अभिनंदन आपके अपने चहेते online institute TargetWithAlok में मैं आर कुमार। आशा करता हूं कि आप सभी विद्यार्थी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, बढ़िया होंगे और अपनी पढ़ाई लिखाई अच्छे तरीके से आगे बढ़ा रहे होंगे। ह्यूमन न्यूट्रिशन हम लोग पढ़ रहे थे, जी हाँ साथियों, और इस टॉपिक को पढ़ते हुए हम लोग आगे बढ़ेंगे। अगर मैं बात करूं आप सभी से तो प्रीवियस क्लास में हम लोगों ने ह्यूमन न्यूट्रिशन स्टार्ट किया था और हमने कार्ब के बारे में थोड़ी मोड़ी बातचीत करी थी। हमने देखा था कि कौन-कौन से पोषक पदार्थ हमारी बॉडी के लिए ज़रूरी होते हैं और कौन-कौन से पोषक पदार्थ बॉडी के ज़रूरी नहीं होते हैं। बहुत सारी चीज़ें हैं, तमाम प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं, इन सारे क्वेश्चन पर विचार विमर्श करेंगे, बातचीत करेंगे। यहाँ पर सबसे पहले अगर बात करी जाए तो आज हम बात करेंगे वसा यानी कि फैट के बारे में, फैट और प्रोटीन के बारे में। जब हम लोगों ने न्यूट्रिशन स्टार्ट किया था तो मैंने आप सभी से कहा था कि हमारी बॉडी के अंदर लगभग 14 टू 17 परसेंट, क्या दोस्तों, 14 टू 17 परसेंट हमारी बॉडी के अंदर होती है प्रोटीन, और हमारी बॉडी के अंदर अप्रॉक्सीमेटली अगर देखा जाए तो लगभग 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 हमारी बॉडी के अंदर 12 परसेंट के अराउंड फैट होती है। तो आखिर ये फैट क्या है? अगर हम फैट न खाएं तो क्या हमारी बॉडी को कोई नुकसान हो जाएगा? या अगर फैट मान लीजिए ज़्यादा हो जाए बॉडी में तो क्या हमारी बॉडी को नुकसान हो जाएगा? तो क्या है फैट्स के मेरिट्स, इसके डीमेरिट्स, इसके हार्मफुल इफेक्ट्स, इसके पॉजिटिव इफेक्ट, हम सबके बारे में बात करेंगे। देखिए, अगर हम बात करें इसके पॉजिटिव इफेक्ट के बारे में, जो वसाएं होती हैं ये हमारी बॉडी के अंदर हार्मोन के निर्माण में या फिर बॉडी के टेम्परेचर को मैनेज करने में या फिर एनर्जी प्रोवाइड करवाने में या बॉडी डेवलपमेंट में, इन सब में हेल्प करता है। लेकिन फैट भी कई प्रकार की होती है, गुड फैट और बैड फैट। अगर हम लोग गुड फैट खाएंगे, अगर हम लोग गुड फैट खाएंगे तो डेफिनेटली हमारी बॉडी के अंदर सब कुछ गुड होगा, सब बढ़िया होगा। यानी अगर हम लोग गुड फैट खाएंगे तो गुड फैट के खाने से हमारी बॉडी के अंदर, हमारे शरीर के अंदर हार्मोन डेवलप होंगे, ठीक है, हमारी बॉडी में प्लैक नहीं होगा, सब क्रियाएं अच्छे से चलेंगी, एनर्जी बनी रहेगी। लेकिन अगर बैड फैट खाते हैं, तो जब हम लोग बैड फैट यूज करते हैं अपने फूड में, तो जो बैड फैट होती है, ये फैट जा करके हमारे शरीर के अंदर मोटापा उत्पन्न करती है। मोटापा के साथ साथ हम देखते हैं कि बैड फैट के खाने से हमारी बॉडी के अंदर हमारी रक्त शिराओं में, धमनियों में प्लैक जमता है, प्लैक बनता है, जिससे हमारी हार्ट बीट बढ़ जाती है, बीपी बढ़ जाता है, एट the least कभी-कभी हार्ट अटैक की भी प्रॉब्लम हो जाती है। तो यहाँ पर अगर बातचीत करें हम सभी लोग फैट के बारे में, तो फैट कौन-कौन सी हमारे लिए एसेंशियल ज़रूरी है, गुड है, कौन-कौन सी हमारे लिए बैड है, हार्मफुल है, हम इसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले फैट क्या है। जब भी हमें अगर फैट का निर्माण करना होता है तो हम क्या करते हैं, प्रयोगशाला के अंदर सबसे पहले हम कुछ फैटी एसिड जैसे पामिटिक अम्ल, ओलिक अम्ल और साथियों आपकी जो है स्टीयरिक अम्ल, तो वसीय अम्ल और ग्लिसरॉल, तो फैटी एसिड और ग्लिसरॉल के मिलने से, फैटी एसिड और ग्लिसरॉल के मिलने से, फैटी एसिड और ग्लिसरॉल के मिलने से बनता है एस्टर, और इसी एस्टर को, और इसी एस्टर को साथियों, इसी एस्टर को हम लोग फैट कहते हैं दोस्तों, या फिर इसको हम लिपिड कहेंगे। साथियों इसी एस्टर को हम लिपिड कहते हैं दोस्तों, इसी को हम फैट कहते हैं। तो इस चीज को आप ध्यान समझिए दोस्तों। कहते हैं कि फैटी एसिड और ग्लिसरॉल जब मिलता है तो इन दोनों के मिलने से बनता है एस्टर, और इसी एस्टर को हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, इसको हम कहते हैं आपका लिपिड, या इसको फैट कहते हैं। देखो यहां पर साथियों कुछ कंडीशंस हैं। कंडीशन क्या है, आइए हम इसके बारे में बात करते हैं। तो सब लोग ध्यान से देखिए। देखो कह रहा है कि क्या है फैट, कैसे बनती है फैट। तो वसीय अम्ल और ग्लिसरॉल यानी फैटी एसिड और ग्लिसरॉल, जब ये फैटी एसिड और ग्लिसरॉल दोनों मिलेंगे ना, तो दोनों मिलने के, दोनों के मिलने से एस्टर बनेगा। उसी एस्टर को हम लिपिड यानी वसा कहते हैं, जो मैंने आपको बताया है, वही हम उसी बारे में बात करते हैं। हम देखते हैं कि जो वसाएं होती हैं वो कुछ सॉलिड फॉर्म में होती है और कुछ होती हैं लिक्विड फॉर्म में। तो जो लिक्विड फॉर्म में है उन्हें हम क्या कहेंगे, जो सॉलिड फॉर्म में है उनको हम क्या कहेंगे। एक्चुअली दोनों वसाएं ही होती हैं, दोनों फैट ही होते हैं, लेकिन इन सभी की अवस्था बदलने के कारण इनको हम अलग-अलग नाम देते हैं। जैसे वसा और तेल, वसा और तेल दोस्तों, जैसे मान लीजिए अभी यहां पर आप देखिएगा, तो इसको आप कहेंगे ये घी है, है ना, बट घी को हम फैट बोलेंगे। क्यों बोलेंगे, इसकी एक डेफिनेशन होती है। देखो, क्योंकि अभी आप देख रहे हो यह जो घी है ये 20 डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर पर ये सॉलिड फॉर्म में रहता है और यही कारण है कि इस घी को हम लोग फैट कहते हैं। इसे हम लोग फैट, देखो ये अब ये सॉलिड फॉर्म में है या इसको हम बोलेंगे सेमी लिक्विड फॉर्म में रहता है ये, ठीक है। और अगर हम आगे देखें, जैसे मस्टर्ड ऑयल साथियों है, जैसे कोई तेल है, तो ये तेल अगर देखा जाए तो 20 डिग्री सेल्सियस पर यह द्रव अवस्था में रहता है, तो इसको हम तेल कह देते हैं। जैसे दोस्तों आप देखिए यहाँ पर ये मस्टर्ड ऑयल है, तो ये क्या होता है, 20 डिग्री सेल्सियस पर ये लिक्विड फॉर्म में रहता है। देखो ये, तो इसको हम कहते हैं ये तेल है। तो इसकी परिभाषा होती है, देखिए कहते हैं कि एस्टर या लिपिड अगर 20 डिग्री सेल्सियस तापमान पर अगर ठोस है तो इसको हम वसा कहेंगे, और अगर द्रव अवस्था में है तो इसको हम तेल कहते हैं, ऑयल कहते हैं। समझ गए ना। और ये क्या है, इससे हमको एनर्जी मिलती है, तो कहते हैं कि ऊर्जा उत्पादक पोषक पदार्थ है। रोज की ऊर्जा का 25 से 30 परसेंट हमको इसी से मिलता है। और अगर हम एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट, अगर हम एक ग्राम वसा खाएंगे तो 9.3 कैलोरी एनर्जी मिलती है। और रोज लगभग 60 ग्राम ये फैट हमारे लिए बॉडी में दोस्तों बहुत आवश्यक होती है और ये जल में अघुलनशील है। तो फैट क्या होती है, जल में पूरी तरह से घुल नहीं पाती है, ये जल में अघुलनशील है। तो अगर फैट जल में अघुलनशील है तो कहाँ घुल सकती है, मतलब जल में सॉल्युबल नहीं हो पाती तो कहाँ हो सकती है। अगर मैं आप सभी से इसके विषय में दोस्तों बात करूं तो ध्यान से आप सुनिए मेरी बात को। ये जल में अघुलनशील होती है, लेकिन साथियों क्या होता है, ये वसा के अंदर दोस्तों जो वसा होती है ये जल में भले से अघुलनशील है, लेकिन अगर देखा जाए तो ये क्या होती है, यह जो है एल्कोहल में दोस्तों, कहां पर, एल्कोहल। तो जो एल्कोहल है उस एल्कोहल में, या फिर कहते हैं दोस्तों, या फिर कहते हैं यहां पर आपका फिनाल में दोस्तों, या फिर कहेंगे एल्कोहल हो गया, या क्लोरोफॉर्म दोस्तों, क्लोरोफॉर्म है, क्लोरोफार्म है दोस्तों, बेंजीन है। साथ ही इन सब में क्या होता है दोस्तों, इन सब में घुल जाता है, तो इन सब में घुलता है, ठीक है दोस्तों। तो इन सब में घुलता है, बाकी ये वाटर में कभी घुल नहीं पाता। कभी घी लीजिए और घी को इस पानी में घोलिए, तो घी को अगर पानी में घोलोगे ना तो घी कभी भी पानी में नहीं घुल सकता है, क्योंकि जो घी है वो जल में अघुलनशील है। लेकिन अगर पानी बहुत गर्म रहेगा ना तब ये घुल सकता है, ऐसा मान सकते हैं दोस्तों। आप देखिए जो वसाएं होती हैं, अगर मैं बात करूं इनके सोर्सेस के बारे में, तो मतलब वसाएं हमको कहां-कहां से मिल सकती हैं, इसके क्या-क्या स्रोत हैं। तो अगर हम बात करेंगे वसा के स्रोत के विषय में, तो आप ध्यान से देखिए, जंतु वसा, और वनस्पतिक वसा। एक को हम कहते हैं एनिमल फैट और एक को हम कहते हैं प्लांट फैट। अगर देखा जाए तो हमारे आसपास जो वसाएं होती हैं या तो कुछ जंतुओं से मिल रही हैं या फिर पौधों से मिल रही हैं। अगर देखा जाए दूध है, घी है, मक्खन है, पनीर है, अंडे हैं, मांस है, मछली है, चर्बी है, ये सभी रिसोर्सेज कहाँ से मिलते हैं हमको? ये मिलते हैं जंतुओं के दोस्तों, जंतुओं से। तो सभी जो सोर्सेज ये है ना, ये हमको डिफरेंट टाइप ऑफ एनिमल से मिलते हैं। दूध है, घी है, मक्खन, पनीर है, तो ये गाय, भैंस, बकरी, ऊंट, इन सब से मिलता है। अंडे ये कछुए के हम इस्तेमाल करते हैं या फिर बतख के या फिर मुर्गियों के। मांस दोस्तों, मांस जो है देखिए बकरी का है, चिकन का है दोस्तों, तमाम मांस होता है। तो इन सब में वसाएं भर भर के होती हैं, लेकिन इनकी वसाएं हमारे लिए हानिकारक है कि लाभदायक है, हम इसके बारे में पूरी बातचीत करेंगे। इसके बाद देखो ऐसी फैट्स, ऐसी वसाएं जो हमको, जो हमको प्लांट से मिलती हैं, जैसे कहेंगे ताड़, इसको बोलते हैं पाम, नारियल दोस्तों ताड़ आप जानते हैं पाम जो है, पाम दोस्तों होता है ये, नारियल है, अलसी है, इसको बोलते हैं फ्लैक्स, सोयाबीन है, सूरजमुखी है, अरंडी है, सरसों है, कुसुम। साथियों कुसुम को हम कहते हैं सैफ्लावर। दोस्तों ये होता है सैफ्लावर, इसको दोस्तों बोलते हैं कुसुम। तो सैफ्लावर होता है ये, अगर देखा जाए इसके बारे में सैफ्लावर, तो साथियों इसको हम कहते हैं कुसुम। जानते हो देखो दोस्तों ये होता है कुसुम, जानते हो कुसुम का जो दोस्तों ऑयल होता है ना, बड़ा अच्छा होता है, है ना, बड़ा अच्छा होता है। और ये जो ऑयल होता है यह स्वास्थ्यवर्धक होता है। सैफ्लावर का ऑयल खाने से हम बहुत सारी बीमारियों से दूर रहते हैं। देखो ये देखो, ये है सैफ्लावर दोस्तों, इसको हम कहते हैं कुसुम, है ना। तो इसका ऑयल खाने से बहुत सारी बीमारियों से हम बहुत दूर रहते हैं, है ना। आगे देखो, आगे है सरसों, कुसुम, काजू, बादाम, अखरोट, मूंगफली। अब ये सभी क्या है, सोर्सेज होते हैं फैट के, किसी में अधिक मात्रा में, किसी में कम मात्रा में। अब वसा कितने प्रकार की होती है, देखो वसाएं दो प्रकार की हम कहेंगे यहां पर, अध्ययन के दृष्टिकोण से और आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। वसाएं दो कौन कौन सी, एक होती है संतृप्त वसा और एक होती है असंतृप्त वसा। तो एक हम कहेंगे, एक होती है सेचुरेटेड फैट और एक होती है अनसेचुरेटेड फैट। तो वसाएं दो प्रकार की, एक संतृप्त और एक असंतृप्त। अब इनमें कौन हमारे लिए बेनिफिशियल है, कौन हमारे लिए हार्मफुल है, इस बारे में हमें बातचीत करनी है। देखिए अगर हम यहां दोस्तों वसाओं के बारे में बात करें तो एक गुड फैट दोस्तों और एक बैड फैट। देखो मतलब यहीं से क्या होता है, यहीं से एक होती है सेचुरेटेड फैट, इन्हीं में से, है ना, और एक होती है अनसेचुरेटेड फैट। तो एक होती है संतृप्त वसा और एक होती है असंतृप्त। अब इसी में कोई संतृप्त है और कोई असंतृप्त है, कोई लाभदायक और कोई हानिकारक होता है। देखो अगर हम बात करें यहां पर साथियों, तो देखो पहले इसका कार्य देखिए, क्या ऊर्जा का उत्पादन करना है, कोमल अंगों की सुरक्षा करना है, बॉडी के तापमान को मेंटेन दोस्तों, और भोजन का स्वाद बढ़ाना है, और विटामिन को घोलना है, है ना, ये सब काम वसा का होता है। अगर यहाँ पर देखिए आप दोस्तों, तो यह भोजन का स्वाद बढ़ाती, क्योंकि हम जो तेल होते हैं ना, तेलों का इस्तेमाल क्यों करते हैं? ताकि हमारे भोजन का स्वाद अच्छा हो जाए। अगर बिना तेल खाना पकाओगे तो स्वादहीन रहता है, समझ गए। आगे देखिए <clears throat> कहेंगे कितने प्रकार की है, तो देखो भैया ये दो प्रकार की होती है। कितने? तो दो प्रकार की। हमेशा जो वसाएं होती हैं ये दो प्रकार की होती है। कौन कौन सी? एक संतृप्त है और एक असंतृप्त। दोस्तों एक है बैड फैट और एक है गुड फैट। दोस्तों देखिए यहां पर साथियों एक क्या है, बैड फैट है, और दोस्तों एक गुड फैट है। कैसे कोई बैड फैट, कैसे कोई गुड फैट, आइए इस पर विचार करते हैं। ध्यान से मेरी बात को यहां पर सुनिए और देखिए आप लोग, एक गुड फैट और एक बैड फैट। तो ये क्या है? ये बैड फैट है जो होती है सैचुरेटेड फैट। कहते हैं ये बैड फैट या बैड कोलेस्ट्रॉल होता है। क्यों? क्योंकि अगर हम संतृप्त वसा का इस्तेमाल करते हैं तो ये जाकर के हमारे ब्लड में एलडीएल की मात्रा को दोस्तों बढ़ाता है। और एलडीएल क्या होता है? एलडीएल होता है लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन। जब हम संतृप्त वसा खाते हैं तो ये हमारी बॉडी में जाकर के एलडीएल मतलब लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन की मात्रा को बढ़ाता है। तो जब हमारी बॉडी के अंदर एलडीएल बढ़ता है तो एलडीएल बॉडी में जमा होकर के रक्त वाहिनियों में रक्त के प्रवाह को कम करता है। दोस्तों देखो ध्यान से अब यहां पर आप लोग, अगर दोस्तों मैं इसकी बात करूं तो आप यहां पर समझ सकते हैं इस टॉपिक के बारे में कि कैसे जमता है ये। तो चलिए अब साथियों अगर हम बात करें इसके बारे में तो यहां पर आप ध्यान से इस चित्र को देखिए। अगर इसको आप देख पाएंगे तो समझेंगे दोस्तों कैसे ये काम करता है। देखो कैसे जमा होता है ये। तो इस चित्र दोस्तों ध्यान से देखिए आप लोग, इसको आप लोग ध्यान से देखिए। एक मिनट, थोड़ा सा कम क्लियर है ये, थोड़ा एक कम क्लियर है। आइए हम एक नया चित्र लेते हैं, उस पर बात कर लेते हैं।
आइए तो दोस्तों कैसे जमता है, तो यहां पर आप ध्यान से देखिए। अब यहां दोस्तों ध्यान से आप देखिए, ये रक्त शिरा हमारी है, रक्तवाहिनी। दोस्तों इस रक्तवाहिनी में क्या होता है, ब्लड यहां से बहता है। तो ध्यान से आप देखिए इसको, यहां पर यह हमारी ब्लड वेसल है और देखो इसमें ब्लड बह रहा है, है ना, ब्लड इसमें बह रहा है। लेकिन जब ये संतृप्त वसा का सेवन अधिक मात्रा में करेंगे तो इस वसा के सेवन से एलडीएल बढ़ता है, लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन। जब ये बढ़ेगा तो बढ़ने के बाद जाता है हमारी शिराओं और धमनियों में प्लैक कर देता है, मतलब प्लैक जमा करता है, मतलब जाकर के ये बैड कोलेस्ट्रॉल शिराओं और धमनियों में इकट्ठा होता है कुछ इस प्रकार से। जब ऐसे इकट्ठा होता है तो हमारे रक्त का प्रवाह सही तरीके से नहीं हो पाता, और जब पूरी बॉडी में ब्लड सही तरीके से बहता नहीं है तो ऐसे में हमारा हृदय काम करना बंद कर देता है दोस्तों। जब हमारा हृदय काम करना बंद कर देता है तो ऐसी परिस्थिति में, ऐसी स्थिति में हार्ट अटैक की संभावना आती है। साथियों क्या होता है कि ऐसी स्थिति में हमारा बीपी बढ़ जाता है दोस्तों, हमारा, हमारी हार्ट बीट बढ़ जाती है, ठीक है। तो ऐसे जमा होता है। तो कहते हैं कि इसके उपभोग से एलडीएल बढ़ता है, लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन, जो जाकर के हमारी रक्त शिराओं में, रक्त धमनियों में जमा होकर के बैड कोलेस्ट्रॉल के रूप में रक्त के प्रवाह को रोकता है, जिससे हमारे बॉडी के अंदर हृदय रोग, मोटापा, ये सब उत्पन्न होता है। तो आखिर क्या खाने से दोस्तों, आखिर क्या खाने से हम जो है इसके शिकार होते हैं? तो देखो सब लोग, मांस, चर्बी, मांस, चर्बी, मांस, चर्बी, घी, वनस्पति घी, ताड़ का तेल, नारियल, दूध, मक्खन, अंडे, इन सब का उपभोग आवश्यकता से ज्यादा करने पर हमारी बॉडी के अंदर इस वसा का प्रभाव बढ़ जाता है। दोस्तों आगे देखिए, आगे होती है असंतृप्त वसा। अगर मैं इस वसा की बात करूं तो इसको हम कहते हैं गुड फैट। दरअसल जो कोलेस्ट्रॉल दोस्तों हमारी बॉडी में जमा होता है, जब हम इसको खाते हैं ना, तो ये हमारे बॉडी के अंदर एचडीएल बढ़ाती है। इसको बोलते हैं हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन। तो ये एक ऐसी लिपोप्रोटीन है जो हाई डेंसिटी वाली होती है। इसके बढ़ने से क्या होता है, जो ब्लैड, जो बैड कोलेस्ट्रॉल जमा है, जो प्लैक हुआ है हमारी धमनियों और शिराओं में दोस्तों, क्या होता है, वह नष्ट हो जाता है दोस्तों, ठीक है ना। तो इसके उपभोग से दोस्तों क्या होता है, इसके उपभोग से कहते हैं जो, जो हमारी शिराओं और धमनियों से जमा हुआ प्लेक है, ये नष्ट हो जाता है दोस्तों, ठीक है ना। तो इसको हम कहते हैं गुड फैट। मछली है, सरसों है, कुसुम है, सोयाबीन है, अरंडी है, सनफ्लावर है और अलसी है, ये सभी इसके अच्छे स्रोत होते हैं।
ओके, अब दोस्तों अगर हम आगे बातचीत करें तो यहां पर देखेंगे हम सभी लोग दोस्तों, यहां जो क्वेश्चन बनते हैं अगर मैं उस पर बातचीत करूं आपसे तो दोस्तों क्वेश्चन एक बनता है कि हमारी बॉडी के अंदर क्या होता है एचडीएल लेवल। दोस्तों एचडीएल लेवल अगर देखा जाए तो हमारी बॉडी में साथियों कितना होता है, तो ये होता है आपका 40 मिलीग्राम पर 100 एमएल ऑफ ब्लड, यानी कि 100 एमएल ब्लड में कितना, लगभग 40 मिलीग्राम होता है एचडीएल। और साथियों अगर हम देखें यहाँ पर एलडीएल लेवल तो ये कितना होता है दोस्तों, यह हमारे दोस्तों कितना होता है दोस्तों, कितना होता है, तो यह जो है दोस्तों यह लेवल हमारी बॉडी के अंदर हमारे ब्लड के दोस्तों कितना होता है, तो ये होता है लगभग 140 टू 150 मिलीग्राम, 150 मिलीग्राम पर 100 एमएल ऑफ ब्लड। और साथियों अगर देखा जाए टोटल कोलेस्ट्रॉल दोस्तों कितना होता है, तो कहते हैं टोटल कोलेस्ट्रॉल कितना होता है, तो यह होता है 180 मिलीग्राम से लेकर के 200 मिलीग्राम दोस्तों इसके आसपास रहता है। और अगर इसकी मात्रा बढ़ जाती है तो वही फिर समस्या उत्पन्न होती है। अब हम बात करेंगे साथियों प्रोटीन के बारे में। अब तक हमने क्या पढ़ा दोस्तों, अब तक हमने पढ़ लिया है फैट। अब हम बात करेंगे यहां पर प्रोटीन के बारे में। अगर प्रोटीन के बारे में बात करूं तो साथियों प्रोटीन हमारी बॉडी के अंदर प्रथम स्थान पाने वाला आहार है। दोस्तों किसकी हम बात करेंगे यहां पर साथियों, हम बात दोस्त करेंगे यहां पर प्रोटीन के बारे में। तो कहते हैं जो प्रोटीन दोस्तों क्या होता है, यह जो है ये साथियों प्रथम स्थान पाने वाला आहार है प्रोटीन। तो आखिर प्रोटीन को हम प्रथम स्थान पाने वाला आहार क्यों कहते हैं? क्योंकि देखिए अन्य जो पोषक पदार्थ हैं, चाहे वसा हो, कार्बोहाइड्रेट हो, विटामिन हो, उनका कोई न कोई एक स्पेसिफिक फंक्शन होता है, कार्य होता है। लेकिन यहाँ जो प्रोटीन है भाई ना, प्रोटीन हमारे शरीर के अंदर सारे के सारे कार्य करता है। जैसे प्रोटीन जो है हमारी बॉडी में सभी अंगों के निर्माण में सहायता करती है, ऊर्जा का उत्पादन भी करती है, कटे फटे अंगों का मेंटेनेंस भी करेगी, मतलब मरम्मत भी करती है, नए अंगों के निर्माण में सहायक भी है। यानी ऐसा कोई कार्य नहीं जो प्रोटीन से नहीं होता। और प्रोटीन कहीं ना कहीं ग्लूकोनियोजेनेसिस के बाद ग्लूकोज बनकर के एनर्जी प्रोवाइड करने में हेल्प करती है।
तो साथियों यहां पर देखिए जो प्रोटीन है ये हर कार्य करती है हमारी बॉडी के अंदर, इसलिए इसको हम कहते हैं प्रथम स्थान पाने वाला आहार। अगर देखा जाए सबसे पहले जे बर्जीलियस और मूल्डर साहब ने, कौन कौन? बर्जीलियस और मूल्डर। तो सबसे पहले बर्जीलियस और मूल्डर ने क्या किया था, प्रोटीन के बारे में हमें बताया था प्रोटीन क्या होता है। ओके, तो इन्हीं को हम कहते हैं प्रोटीन का खोजकर्ता। अच्छा, कभी आपने देखा है हमारी बॉडी का हर एक अंग, चाहे वो बाल हो, नाखून हो, त्वचा हो, हड्डियां हो, ब्लड हो या मांसपेशी हो, मतलब हमारी बॉडी के अंदर हर एक हिस्सा, भाई अब नाखून है, त्वचा देखिए ये है, मांसपेशियां होती हैं, बाल है, हड्डियां हैं, ब्लड है, बॉडी का हर एक हिस्सा, हर एक हिस्से में प्रोटीन पाई जाती है। अच्छा, जब जो है प्रोटीन जलता है, अर्थात जब हमारे बाल जब जलते हैं तो अजीब सी गंध उत्पन्न होती है। आखिर ये गंध किसकी दोस्तों, ये गंध किसकी आती है, आखिर कहां से ये गंध उत्पन्न होती है दोस्तों, हम इस पे बारे में बात करेंगे। ओके, तो अगर बात करी जाए आप सभी से प्रोटीन के बारे में, तो कहते हैं कि प्रोटीन क्या है। प्रोटीन कार्बन हाइड्रोजन, देखिए कार्बन हाइड्रोजन ऑक्सीजन नाइट्रोजन और सल्फर, और सल्फर युक्त क्या होता है, यह जटिल कार्बनिक यौगिक है, ठीक है ना, यानी कि बहुत ही कॉम्प्लेक्स रहता है क्योंकि इसमें कार्बन भी है, हाइड्रोजन भी है और ऑक्सीजन भी है। इनके साथ साथ इसमें नाइट्रोजन भी शामिल होता है। किसके अंदर? प्रोटीन के अंदर। और जानते हो जो प्रोटीन जलने पर गंध उत्पन्न होती है वो गंध सल्फर यौगिक की होती है, सल्फर। तो सल्फर जो ये तत्व है गंधक, इसको हम हिंदी में कहेंगे, यह गंधक हमारे, यह गंधक हमारी प्रोटीन में होता है और प्रोटीन के जलने से इसी की गंध उत्पन्न होती है। ओके, तो आपने देख लिया प्रोटीन कैसे बनती है, कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और सल्फर से। नाइट्रोजन का इसमें अनुपात जो है 15 से लेकर के 16 परसेंट के आसपास होता है, ये जानते रहना। कहते हैं कि जो प्रोटीन होती है वो 10 प्रकार के अमीनो अम्ल से मिलकर के बनी होती है, अमीनो एसिड्स। अमीनो एसिड से ही 10 प्रकार की आवश्यक और 10 प्रकार की अनावश्यक अमीनो अम्ल, अर्थात 20 प्रकार की कुल आवश्यक अमीनो अम्ल से हमारा प्रोटीन बनता है, ठीक है ना। तो यानी प्रोटीन के निर्माण में कितने 20 प्रकार के अमीनो अम्ल भाग लेते हैं। साथियों अगर हम बात करें अमीनो अम्ल के बारे में तो देखो 20 प्रकार के अमीनो अम्ल में 10 प्रकार के अमीनो अम्ल एसेंशियल होते हैं और जो आवश्यक अमीनो अम्ल है वही हमारे शरीर में नहीं बनता है। जो आवश्यक अमीनो अम्ल है उसको हम बाहर के खाद्य पदार्थों से प्राप्त करते हैं।
और जो अनावश्यक अमीनो अम्ल होती है, सभी अनावश्यक अमीनो अम्ल का निर्माण हमारे शरीर के अंदर होता है दोस्तों। लेकिन जो आवश्यक अमीनो अम्ल है उनको हम प्रोटीन के सोर्स, चाहे सोयाबीन हो, दालें हो, रेड मीट हो, अंडे हो, दूध हो, इन सबसे प्राप्त करते हैं। ठीक है, तो कहते हैं कि यह 20 प्रकार के अमीनो अम्ल से मिलकर के बना हुआ होता है और इसको प्रथम स्थान पाने वाला आहार कहते हैं। और क्यों कहते हैं? क्योंकि हमारी बॉडी के अंदर हर एक कार्य ये करवाने में हेल्प करता है, तो इसको हम प्रथम स्थान पाने वाला आहार बोल देते हैं। इसके बाद दैनिक आवश्यकता, तो 80 ग्राम से 90 ग्राम। देखिए जो ये प्रोटीन है, रोज कहते हैं कि बॉडी वेट का अगर आपका एक किलोग्राम है तो उस पर एक ग्राम प्रोटीन, ऐसा कहते हैं। हालांकि वयस्क की अवस्था में इसकी आवश्यकता बढ़ जाती है, तो लगभग 80 ग्राम प्रोटीन काफी होता है आप सभी के लिए। बाकी रोज की ऊर्जा का 5 से 10 परसेंट भाग हम इसी से प्राप्त करते हैं, हमने इसके बारे में पढ़ लिया है। और एक ग्राम अगर प्रोटीन हम खा रहे हैं तो लगभग उससे 4.1 कैलोरी एनर्जी भी मिलती है। जितने भी एंजाइम हमारी बॉडी के अंदर होते हैं ना, जितने भी दोस्तों एंजाइम हमारी बॉडी के अंदर होते हैं और जो निर्माण करते हैं, जो पाचन क्रिया में हेल्प करते हैं, वो सभी एंजाइम प्रोटीन के ही बने होते हैं। कहते हैं कि ऑल एंजाइम आर प्रोटीन. दोस्तों क्या कहते हैं? कहते हैं कि all enzyme are protein, all enzyme enzyme are protein. मतलब जितने भी एंजाइम होते हैं सब प्रोटीन से बनते हैं, but all protein are not enzyme. लेकिन सभी प्रोटीन एंजाइम नहीं होते हैं, क्योंकि कुछ प्रोटीन हार्मोन भी होते हैं। आपने सुना होगा सोमैटोट्रॉपिक, जिसको हम कहते हैं एस्टेस हार्मोन। तो सोमैटोट्रॉपिक हार्मोन जो होता है प्रोटीन से बनता है। इंसुलिन साथियों प्रोटीन से बनता है, थायरॉक्सिन हार्मोन प्रोटीन से बनता है। तो बहुत सारे हार्मोन प्रोटीन से बनते होते हैं, उनको बोलते हैं प्रोटीनियस हार्मोन, ठीक है ना। लेकिन सभी एंजाइम प्रोटीन के बनते हैं, ये बात क्लियर है। आप देखो कह रहा है कि शरीर का 14 से 17 परसेंट भाग प्रोटीन से बना है। मतलब हमारी बॉडी के अंदर कितनी प्रोटीन है? 14 से 17 परसेंट हमारी बॉडी के अंदर प्रोटीन होती है। मैंने क्या बोला आपको कि हमारे शरीर के हर एक हिस्से में, हर एक भाग में प्रोटीन पाई जाती है दोस्तों, ठीक है ना।
तो हमारी बॉडी के हर भाग में प्रोटीन होती है, ठीक है ना, इसीलिए अधिकतर भाग दोस्तों इसका होता है। अच्छा, प्रोटीन क्या करता है, इसका फंक्शन क्या हमारी बॉडी में, अगर हम इसके बारे में बात करें, देखो तो जैसे मैंने आपसे क्या बोला सबसे पहले कि जो प्रोटीन है यह वृद्धि और विकास करता है, इसको हम कहते हैं ग्रोथ और कंट्रोल करने वाला, ग्रोथ करने वाला न्यूट्रिशन, न्यूट्रिएंट्स। तो जैसे मान लीजिए जो प्रोटीन होता है हमारी बॉडी में नए अंगों का निर्माण करता है, पुराने कटे फटे क्षतिग्रस्त अंगों की मरम्मत करता है, या बॉडी के पीएच वैल्यू को बैलेंस करता है, ब्लड के, हड्डियों के, मांसपेशियों के, इन सब के निर्माण में दोस्तों हेल्प करता है, और कहते हैं कि एंटीबॉडी के रूप में दोस्तों काम करता है। तो बहुत सारे फंक्शन इसके होते हैं। तो कह रहा है ऊतकों की वृद्धि और रख रखाव, मतलब ऊतक मतलब चार प्रकार के ऊतक बॉडी में होते हैं, epithelial tissue, nerve tissue, muscular tissue और होता है कनेक्टिव टिश्यू। इन चारों टिश्यू से हमारी बॉडी बनी होती है, बॉडी का हर एक अंग बना होता है। तो जितने टिश्यूज हैं उनका निर्माण, उनका मेंटेनेंस यही करता है दोस्तों। आगे क्या है, नए अंगों का निर्माण, क्षतिग्रस्त अंगों की मरम्मत, पीएच मान को बैलेंस करना, ये हमारे पीएच वैल्यू को बैलेंस भी करता है। आगे है पोषक पदार्थों का संवहन। आप जानते हो दोस्तों क्या देखो, हीमोग्लोबिन साथियों क्या है, हीमोग्लोबिन एक प्रोटीन होती है और क्या करती है, यह संवहन करती है दोस्तों। आगे एंटीबॉडी के रूप में सुरक्षा, जितने भी एंटीबॉडी है ना सारे प्रोटीन दोस्तों होते हैं। आगे देखिए एंजाइम के रूप में पाचन। अब यहां पर इतना जानने के बाद कुछ पॉइंट यहां से ये बनता है कि जो प्रोटीन होते हैं इनके सोर्स क्या है, मतलब प्रोटीन हमको कहां कहां से प्राप्त होता है, प्रोटीन हमको कहां से मिलता है। तो अगर प्रोटीन के सोर्स के बारे में बात करें तो साथियों कहते हैं जो प्रोटीन है ना इसका सबसे अच्छा सोर्स है मशरूम, पचपन परसेंट होता है। और इसके बाद सोयाबीन देखिए बयालीस परसेंट होता है। फिर है मूंग, मसूर, उड़द, मछली, मांस, अंडे, दूध, चना, मटर, पनीर, टोफू। टोफू आप लोगों के मन में चल रहा होगा कि टोफू क्या होता है। देखो टोफू दोस्तों क्या एक सोर्स होता है किसका दोस्तों, प्रोटीन का। टोफू, टोफू देखो दोस्तों अगर बात करूं मैं आपसे टोफू की, तो टोफू आप यहां पर ध्यान से देखिए साथियों, देखिए ये होता है टोफू। तो पनीर जैसा ही होता है पर पनीर नहीं होता, ये अलग होता है, ठीक है ना। हालांकि दिखने में बिल्कुल पनीर ही लग रहा है, चाहे इसको आप कच्चा देखो चाहे इसको आप फ्राई कर देखो। देखो ये देखो टोफू है, ये ये टोफू है, देखो ये टोफू है। तो दिखने में बिल्कुल ये पनीर जैसा लगता है, बट ये पनीर नहीं होता है दोस्तों, ये टोफू होता है। अब आखिर प्रोटीन की कमी से साथियों क्या होगा और इसके दोस्तों बढ़ने से क्या होता है। कहते हैं कि प्रोटीन, प्रोटीन की प्रोटीन की कमी से, कमी से और प्रोटीन की अधिकता से, इन दोनों से क्या हो सकता है? अधिकता से अगर हम इन दोनों पर बात करें तो प्रोटीन की कमी से और प्रोटीन के बढ़ने से क्या हो सकता है, तो ध्यान से आप देखिए। कहते हैं कि अगर हमारी बॉडी में प्रोटीन कम है तो मैरेस्मस और क्वाशियोरकर, मैरेस्मस, मैरेस्मस और एक होता है क्वाशियोरकर, क्वाशियोरकर। तो मैरेस्मस और क्वाशियोरकर दो प्रकार की साथियों व्याधियां उत्पन्न होती हैं। यहां पर जो मैरेस्मस होता है ना, अगर इन पर मैं विचार करूं आप सभी से, कहते हैं कि छह माह तक के बच्चे में होता है, छह माह तक के शिशु में। जो छह माह तक का शिशु होता है उसकी मांसपेशियां अल्प विकसित रहती हैं, बहुत वो कमजोर रहता है, वह कुपोषित रहता है। कहते हैं दोस्तों क्योंकि उसमें क्या है, मैरेस्मस नामक बीमारी है। इसके बाद क्वाशियोरकर, देखो ये दोस्तों क्या होता है, ये एक वर्ष के शिशु में, एक वर्ष के शिशु में या, या बाद में, एक वर्ष के बाद दोस्तों, तो एक वर्ष से जो है क्वाशियोरकर कहलाता है। और साथियों एक वर्ष के पहले जब छह माह के बच्चे में ये होता है तो इसको हम कहते हैं मैरेस्मस। और अगर मान लीजिए ये अधिक मात्रा में हो जाएगा ना, इसकी अधिकता से अगर यह अधिक होता है तो इसके बढ़ने से हृदय रोग होता है। क्यों? क्योंकि यह जो है बाद में ग्लूकोज के रूप में हमारी बॉडी में जमा होता है दोस्तों, ठीक है ना। तो इसके बढ़ने से हमारे शरीर के अंदर हार्ट डिजीज उत्पन्न हो जाते हैं। या अगर प्रोटीन बढ़ रहा है आपकी बॉडी में तो आपको दोस्तों क्या होगा, गुर्दा रोग, मतलब किडनी डिजीज, जैसे कि नाइट्रोजन युक्त अपशिष्ट क्या होंगे, बढ़ जाते हैं। तो गुर्दे का रोग होता है और हृदय रोग होता है इसके बढ़ने से। अब कुछ प्रकार की यहाँ पर प्रोटीन्स हैं जहां से एकदम आपके एग्जाम में क्वेश्चन सटीक बन सकता है। साथियों मैं इन सारी प्रोटीन्स के बारे में बात करूंगा, जहां दोस्तों जहां से पूरी संभावना है कि आपके एग्जाम में क्वेश्चन बन जाए और हम इसी पर विचार विमर्श करेंगे। दोस्तों अगर यहां पर देखा जाए, देखिए बहुत प्रकार की प्रोटीन है, है ना, और ये कहाँ होती हैं, क्या करती हैं, इनका सोर्सेस क्या-क्या होता है, इनके बारे में कैसे कैसे क्वेश्चन बनेंगे, हम आप सभी से पूरी बातचीत करेंगे। एक बार पहले सभी लोग नाम देखते हैं। Zein protein, hordein protein, glutein protein, prolamin protein, gossypin, fibroin, gelatin, casein, keratin, erythrin. यहां पर एक मैं और इरेचिन, इरेचिन। तो कहेंगे साथियों, कहेंगे zein, hordein, glutein, prolamin, gossypin, fibroin, gelatin, casein, keratin और इरेचिन। दोस्तों और कहते हैं alpha keratin, heparin, histone, cytochrome, actin, myosin, myoglobin, ossein, chondrin और इलास्टिन। इसके बाद दोस्तों और भी प्रोटीन्स होती हैं, जैसे कि यहां हम कहेंगे thromboplastin, prothrombin, thrombin, fibrinogen, fibrin, antigen, antibody, haemoglobin और आरएच प्रोटीन। तो ये सब भी प्रोटीन होती हैं। अगर देखा जाए यहां पर तो सबसे पहले जीन प्रोटीन दोस्तों कहां होती है? तो जीन प्रोटीन होती है मक्के के अंदर दोस्तों। कहां दोस्तों? ये होती है मक्का के अंदर, मक्का जिसको हम कहते हैं मेज। दोस्तों मक्का आपने देखा ही होगा सब लोगों ने, अब मक्का बताओ कौन नहीं देखा है दोस्तों। इसको हम कहते हैं मेज। तो दोस्तों जो मक्का होता है मेज, दोस्तों मक्के में दोस्तों क्या होता है, यह प्रोटीन साथियों पाई जाती है। देखिए ये देखो, ये मक्का दोस्तों, ये मक्का है। तो इस मक्के में हालांकि स्टार्च भर भर के होता है, बट साथियों कहते हैं कि मक्के के अंदर जिन प्रोटीन होती है। हालांकि साथियों ये बेकार प्रोटीन है, हमारी बॉडी में कोई विशेष कार्य नहीं करती है। देखो ये है मक्का दोस्तों, ये ऐसी प्रोटीन है जो हमारी बॉडी में कोई विशेष कार्य नहीं करती है। आगे बढ़ते हैं, आगे दिया गया हार्डिन। तो देखो हार्डिन ये स्पेशली जौ में होती है, बट ये जौ के साथ साथ दोस्तों अन्य अनाजों में होती है। आगे है ग्लूटीन। दोस्तों ग्लूटीन कहाँ होती है? गेहूं के अंदर होती है, गेहूं व्हीट में। साथियों आगे है प्रोलामीन, ये दालों के अंदर होती है। दाल जानते हैं सब लोग, दाल तो सभी दालों में, चाहे मूंग हो, मस-, मसूर हो, चना हो, उड़द हो, इन सब में दोस्तों क्या होता है, इन सब में होता है प्रोलामीन प्रोटीन। तो जीन प्रोटीन कहाँ हो गई? मक्के के अंदर। हार्डिन हो गई जौ के अंदर और अनाजों के अंदर। ग्लूटीन हो गई गेहूं के अंदर। दाल में हो गई प्रोलेमिन प्रोटीन। कौन सी? प्रोलेमिन प्रोटीन। इसके बाद साथियों कपास, कपास जिसको हम बोलते हैं कॉटन। देखो जो भी कॉटन दोस्तों होता है ना, उन सब में साथियों, उन सब में क्या होता है, तो उन सब में होती है यह प्रोटीन। तो कॉटन आप जानते होंगे साथियों, कपास की बहुत ज्यादा दोस्तों खेती होती है। देखिए तो देखिए यहां पर इस प्रकार से कपास की देखिए खेती होती रहती है। देखो कपास है ये, और कपास से सूती कपड़े देखो बनते हैं। देखो ये सब क्या है, देखो सब कपास की खेती है। कपास की खेती में महाराष्ट्र या फिर गुजरात, मध्य प्रदेश ये बहुत आगे हैं, और साथियों यूएसए वगैरह में बहुत उत्तम कोटि का कपास मिलता है, ठीक है ना, कॉटन। ओके दोस्तों, तो यहाँ पर गोसेपिन नामक प्रोटीन होती है, और साथियों यह प्रोटीन कहाँ होती है, कपास में होती है दोस्तों, ठीक है। आगे देखिए, आगे होती है फाइब्रोइन। तो जो फाइब्रोइन है ना, ये रेशम में दोस्तों, कहाँ होती है, रेशम में होती है।
और मकड़ जाल, जो मकड़ी का जाल होता है स्पाइडर का दोस्तों वेब, स्पाइडर वेब, जिसको हम बोलते हैं स्पाइडर वेब, तो स्पाइडर वेब के अंदर भी फाइब्रोइन प्रोटीन भर भर के होती है। कहां पर? स्पाइडर वेब के अंदर। आगे जिलेटिन दोस्तों, जिलेटिन कहां होती है? तो ये होती है फलों के गूदे में। कहां पर? फलों के, के गूदे में। साथियों फलों के गूदे में भी यह प्रोटीन होती है। आगे केसिन है, अगर देखा जाए दोस्तों केसिन प्रोटीन कहाँ होती है? यह दूध में होती है। दूध में सफेद रंग, तो दूध में सफेद रंग, सफेद रंग यह होती है केसिन। दोस्तों आगे बोलेंगे कि दूध में, दूध में दोस्तों पीला रंग, यह होती है आपकी कैरोटीन। और आगे इरेचिन, तो इरेचिन होती है मूंगफली के अंदर, तो मूंगफली के अंदर इरेचिन नामक प्रोटीन दोस्तों, इरेचिन होती है मूंगफली के अंदर। आगे देखिए अल्फा केराटिन, तो ये कहाँ होती है? हमारे बाल में होगी, हेयर में, नेल में, नाखून में, नाखून, सींग, जो पशुओं के सींग होते हैं, हॉर्न, उस सींग, सींग में दोस्तों। और कहां पर? और कहते हैं खुर में, और खुर, खुर क्या होता है? पशुओं का जो दोस्तों पैर होता है, पशुओं का पैर है ना, तो जो पशुओं का दोस्तों पैर होता है, जैसे हम लोग जो है स्लीप, चप्पल पहनते हैं, शूज पहनते हैं ना, यहाँ पर जो दोस्तों पशु होते हैं, आ, उनको भगवान ने दोस्तों ऑलरेडी दोस्तों क्या दिया है दोस्तों, उनको जो भगवान ने ऑलरेडी सैंडल दे रखा हुआ है उनके पैरों के अंदर। तो यहाँ साथियों जो इनका पैर होता है ना साथियों, इनको, इनके दोस्तों पैरों में क्या होता है, यहाँ पर होता है खुर, है ना, जिससे कि ये अच्छे से चल पाते हैं कहीं पर भी। देखो अब देखिए, तो बाल, नाखून, सींग और खुर में अल्फा केराटिन नामक प्रोटीन पाई जाती है। ये बातें दोस्तों जानते रहिएगा आप लोग। अब जैसे आप देख रहे हो यहां पर जो ये बफेलो आप देख रहे हो, इस बफेलो के अंदर दोस्तों कहते हैं, इस बफेलो के अंदर यहां दोस्तों ये खुर देखिए, जो उसकी खुर है ना, यही साथी होती है। ओके, चलिए आगे। अब हिपैरिन दोस्तों ये कहाँ होती है? तो इसको हम कहते हैं रक्त प्रतिस्कंदक। रक्त प्रतिस्कंदक मतलब ये ऐसी प्रोटीन है जो ब्लड को जमने से रोकता है दोस्तों, एंटीक्लॉटिंग। हालांकि यह पॉलीसेकेराइड भी है, पॉलीसेकेराइड और डाइवर्स प्रोटीन, यह पॉलीसेकेराइड और डाइवर्स प्रोटीन कहलाता है। ओके, आगे देखो, आगे है हिस्टोन। साथियों ये ऐसी प्रोटीन होती है ना जो हमारे गुणसूत्र के अंदर होती है, क्रोमोसोम में।
और देखो यह क्या है, साइटोक्रोम। तो साइटोक्रोम नामक प्रोटीन हमारी माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होगी। कहां पर? माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होती है साइटोक्रोम नामक प्रोटीन। और इसके बाद आगे है एक्टिन और मायोसिन, ये हमारी मांसपेशी में होती है, हमारी मसल के अंदर, मसल के फॉर्मेशन में हेल्प करती है। ओके, आगे दोस्तों मायोग्लोबिन होती है, तो कहते हैं मांसपेशियों में लाल रंग, मांसपेशियों में लाल रंग जो होता है, जो रेड कलर की मांसपेशियां दोस्तों होती है ना, वो इसी प्रोटीन से होती है। तो मांसपेशियों में लाल रंग इस विशेष प्रकार की प्रोटीन से आता है दोस्तों। आसिन है, कॉन्ड्रिन और इलास्टिन। तो आसिन होती है अस्थि में, उस कहां पर? अस्थि में होती है। और कॉन्ड्रिन होती है उपास्थि मतलब कार्टिलेज में। तो बोन के अंदर ऑसिन है, कार्टिलेज में कॉन्ड्रिन होती है। और लिगामेंट जो हमारा होता है, लिगामेंट जानते हैं, लिगामेंट जोड़ता है दो हड्डियों को आपस में। तो लिगामेंट के अंदर इलास्टिन नामक प्रोटीन होती है। कौन सी? इलास्टिन। तो लिगामेंट में इलास्टिन प्रोटीन होती है, ठीक है ना। लिगामेंट क्या है? ये दो हड्डियों को आपस में कनेक्ट करने का कार्य करता है। अब इसके बाद दोस्तों आगे देखें सभी लोग, आगे है थ्रोम्बोप्लास्टिन, प्रोथ्रोम्बिन, थ्रोम्बिन और फाइब्रिनोजेन, फाइब्रिन। यहां जितने प्रोटीन आप देख पा रहे हो अभी अपनी प्यारी आंखों से, ये सारे प्रोटीन ब्लड क्लॉट करवाते हैं, मतलब ये ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करते हैं दोस्तों। इनको ब्लड क्लॉटिंग एजेंट कहते हैं दोस्तों। ये क्या है? ये ब्लड क्लॉटिंग फैक्टर हैं, ये ब्लड क्लॉटिंग एजेंट होते हैं। ये हमारी बॉडी के अंदर रक्त जमाते हैं। एंटीजन दोस्तों कहते हैं रक्त समूह का निर्माण, रक्त समूह का निर्माण वो एंटीजन नामक प्रोटीन से होता है, ओके, जो कि बनती है हीमोग्लोबिन से। साथियों आगे है एंटीबॉडी, तो कहेंगे रक्षात्मक कार्य, मतलब ये हमारे इम्यून सिस्टम पर कार्य करती है। आगे हीमोग्लोबिन, तो कहते हैं पहली बात तो रक्त का लाल रंग दोस्तों, उसके बाद कहेंगे एंटीजन का निर्माण, तो ये एंटीजन का निर्माण भी कर देती है। और आगे साथियों क्या है, आरएच फैक्टर है, तो यह भी रक्त समूह का निर्माण करेगा। रक्त समूह का निर्माण अर्थात ये ब्लड ग्रुप के निर्माण में हेल्प करता है। तो रक्त समूह का निर्माण दोस्तों कौन करता है? ये भी आरएच फैक्टर, क्योंकि आप जानते हैं पहले blood A B, A B और ओ होता है, लेकिन आरएच फैक्टर के मिल जाने से A positive, A negative, B positive, B negative, A B positive, A B negative, O positive, O negative.
तो इस तरह से हम लोगों ने आज की क्लास में प्रोटीन और वसा दोनों पढ़ लिया है। साथियों, मैं आशा करता हूं कि ये टॉपिक आप सभी को वेल अच्छे समझ में आया होगा। यहां जो फैक्चुअल क्वेश्चन बन सकते थे एसएससी की किसी परीक्षा में, वो मैंने आपको दे दिया है। अब जो हमारी अगली क्लास होगी वह क्लास आपकी होगी विटामिन के ऊपर। हम लोग बात करेंगे कि विटामिन कौन-कौन जरूरी होती है साथियों, कौन जरूरी नहीं होती है, विटामिन से कैसे कैसे प्रश्न बन सकते हैं, या विटामिन हमारी बॉडी में क्या करती है, विटामिन की कमी से क्या हो सकता है, विटामिन को याद करने का सबसे आसान तरीका क्या होता है, इन सब पर हम लोग विस्तृत बातचीत करेंगे। तो आज हम अपनी पढ़ाई लिखाई को विराम देते हुए इस उम्मीद के साथ कल फिर मिलेंगे और कल फिर से पढ़ेंगे, बढ़िया से पढ़ेंगे। आप सभी को एक बार फिर से नमस्कार, सभी को जय हिंद।